हेलो नमस्कार दोस्तों सेलेक्शन मेंटर पे आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है और मैं अंकुर शर्मा एक बार फिर से आप लोगों के सामने मैट्स का सेशन नमबर 5 लेके हाजिर हूँ तो जैसा कि आप सबको पता है कि हम लेक पाल की प्रिपरेशन कर रहे हैं जिसकी बावन सो वेकेंसी खुलने के लिए पूरी तरीके से तयार हैं जैसा कि सरकार ने अनॉंस्मेंट किया है तो number of zeros हमारा अगला chapter होगा बहुत ध्यान से पढ़ेंगे छोटा सा chapter है और बहुत ही ज्यादा interesting है और मज़ा आएगा क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा simple formula जिसे कहेंगे बहुत simple चीजों से मिलके ये बना हुआ है तो चलिए शुरू करते हैं सेशन को आपके सामने वाटसब नंबर लिखा है 9121815869 तो इस वाटसब नंबर से सब लोग जुड़ जाएंगे और डेली study notes यानि PDF form में और डेली live class के links आप तक पहुंसते रहेंगे तो आगे देखेंगे यहाँ पर जो हमारा topic है basically वो है हमारा number of zeros पर topic शुरू करने से पहले एक आज की quote यहाँ पर देखते हैं क्या है जीत और हार आपकी सोच पर निर्भर करती है मान लो तो हार होगी और ठान लो तो जीत होगी क्या है इसका मतलब कि जो जीतना या हारना किसी goal को achieve करना या उसमें fail हो जाना वो सिर्फ दो बातों पर निर्भर करता है अगर आपने मान लिया कि ये काम भारी है और मुझसे नहीं होगा तो निश्चित तोर पर आपकी हार होगी पर अगर आपने ठान लिया कि मुझे ये काम करना है मुझे जॉब लेके दिखानी है तो आपकी जीत वहाँ पर निश्चित है उसे कोई भी नहीं रोक सकता तो बिलकुल इस positive thinking के साथ आज की सुभा शुरू करते हैं सेशन को जोड़दार तरीके से जो भी चीजे होंगी सीखने लायक उनको बड़े आराम से समझेंगे सीखेंगे और देखेंगे ध्यान से शुरू करते हैं सेशन को टॉपिक का नाम है यहाँ पर number of zeros तो आपको देखना है कि number of zeros का मतलब क्या है हिंदी में बात अगर करें तो शून्यों की संख्या हिंदी में क्या होगा यह शून्यों की संख्या इंग्लिश में होगा number of zeros तो आपको find करना होगा कि कि कितने number of zeros हैं यह शून्यों की संख्या क्या है अब आपको ये देखना है कि ये शून्यों की संख्या जो बात कर रहा है यहाँ पर किस चीज में यहाँ पर देखना है तो शून्यों की संख्या के लिए एक छोटा सा question लेते हैं जिससे हमें concept समझ में आ जाए तो question है हमने लिखा suppose 25 into 6 ये आपके सामने एक छोटा सा question लिख दिया मैंने अब हमें इस question का answer बताना है हमें बताना है कि शून्यों की संख्या कितनी होगी इसमें यह जरूरी है कि 0 कैसे बनता है तो 0 बनने के सिर्फ एक तरीका होता है और वो है आपका जब हम 5 की multiply 2 से करते हैं जब हम 5 की multiply 2 से करते हैं तो हमें 10 मिलता है मतलब क्या है एक 0 मिलने के लिए हमारे पास एक बार 5 होना चाहिए और एक बार 2 होना चाहिए यह बात समझ में आ गई हो तो अगर मैं आपसे बोलूँ कि अगर मेरे पास 2 बार 5 है दो बार 5 का मतलब 5 की power 2 या मैं इसको 5 इंटू 5 लिख सकता हूँ और दो बार दो हो मेरे पास तो कितने 0 बनेंगे दो बार तो 5 हो गए और दो बार मेरे पास 2 हो गए तो हमें पता करना है कि यहाँ पर कितने 0 बनेंगे तो मैंने अभी बताया था कि 1 0 कब बनता है 1 0 बनता है जब मेरे पास 1 बार 5 होगा 1 बार 2 होगा एक बार 0 बनाने के लिए एक 5 और 2 का pair चाहिए, मैं ऐसे बोल तकता हूँ कि मुझे क्या चाहिए, pair चाहिए एक युग में चाहिए मुझे 5 और 2 का तब जाके मुझे 0 मिलता है बट अगर मेरे पास 2 बार 5 और 2 बार 2 हैं तो मैं कहूँगा मेरे पास 2 pair है 2 जोड़े हैं मेरे पास तब मैं कहूँगा मेरे कितने 0 बनेंगे तो आप कहेंगे 2 0 बनेंगे बिल्कुल, यहाँ पे 0 की संख्या हो जाएगी 2 तो 2 0 यहाँ पे बनने वाले हैं, ठीक, यहाँ तक बात समझ में आगी अगर मैं इस सवाल को solve करूँ तो मैं आपको यहाँ पे open करके दिखाऊँ तो 25 बनेगा 5 into 5, मतलब 25 के अंदर कितने 5 होंगे, 2 5 होंगे ठीक है, 6 को अगर मैं break करूँ तो यहाँ पे करूँगा 2 into 3 2 into 3 तो यहाँ पे मेरे पास 5 कितने है 2 है, पर जो 2 की संख्या है वो सिर्फ मेरे पास 1 है तो pair कितने बने मैंने बताया था, जितने pair होंगे उतने 0 होंगे, यहाँ पे लिख देते हैं एक बार, कि यहाँ पे लिख दिया मैंने, कि जितने pair होंगे उतने ही 0 होंगे, ठीक है यहाँ pair कितने बन रहे है तो pair तो एक ही बन रहा है ना एक बार 5 और एक बार 2 है तो इसका answer आएगा 10 यानि कि एक बार 0 इसके answer में आएगा इतनी बात आपको समझ में आ गई अब इसका थोड़ा बड़ा question लेते हैं जैसे अभी मैंने एक question लिखा था आपके सामने ये solve करके आया था कि 5 तो मेरे पास 2 है पर जो 2 है वो मेरे पास 1 है तो इसमें pair कितने बन रहे हैं आपने कहा इसमें तो एक ही pair बनेगा 5 और 2 का ठीक है तो 0 की संक्या यहाँ पर एक आ गई इतनी बात समझ में आगी अगला सवाल देखते हैं अगर मैं लिखूं कि question है मेरे पास कि 5 क इसका मतलब क्या है पहले इस मतलब को समझेंगे इसका मतलब सिर्फ इतना सा है दोस्तों कि 5 जो है वो मेरे पास 17 बार है और जो 2 है वो मेरे पास 7 बार है यह बात समझ में आ जाएगी आपको मैं पूछता हूँ पेर कितने बनेंगे यहाँ पर किसके पेर पांच गुणा दो के कितने पेर बनेंगे तो आप कहेंगे इसमें सिर्फ और सिर्फ साथ पेर बनेंगे क्यों क्योंकि भाई पांच की पावर साथ और दो की पावर साथ यह साथ पेर बन गए ना अब यह पांच की पावर 10 जो बचे 17-7 मैंने यह ले ली अब जो यह 10 पचे यह बचे रहेंगे बाई जो बचा हुआ है वो बचा हुआ रहेगा यह 5 जो है बिना 2 के बिल्कुल बेकार है जब तक इसे 2 का साथ नहीं district यह नहीं बनाता और यह 0 नहीं बनाता बास समझ में आ गई इसका मतलब है यहाँ पर इस question का answer आएगा कि हमारे इस question में number of 0s की समझा 7 इतनी बास समझ में आगई 101% वीडियो को एक बार like कर दें सारे लोग एक बार like कर देंगे यहाँ पर 0s की संख्या बतानी है क्या बताना है जीरो की संख्या बतानी है तो सवाल answer आएगा 172 बिल्कुल समझ में आगई होगा 172 इसका answer यहाँ पर आने वाला है 172 क्यों आया क्योंकि pairs जो है 5 और 2 के वो कितने बनेगे यहाँ पर 172 pair बनेगे यहाँ तक बात आपको समझ में आगई हो तो यस लिख दें आगे बढ़ते हैं वीडियो के next part में next part का मतलब है यहाँ पर अगला एक सवाल लिखूँगा छोटा सा मैं आपके सामने और मैं आपको factorial समझाने की कोशिस करूँगा क्योंकि जो एक्जाम में main question यहाँ से बनते हैं वो factorial से भी बन सकते हैं normal भी आ सकता है factorial भी आ सकता है देखिए factorial को normal तरीके से सिखाता हूँ मैंने लिखा factorial 11 इसका मतलब क्या होगा आप कहेंगे 11 into 10 into 9 into 8 dot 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 1 तक बाई एक से लेके 11 तक की सब की multiply हो जाएगी तब जाके आपका factorial 11 solve हो पाएगा ठीक यहाँ तक समझ में सवाल मेरा यह है कि factorial 11 में कितने 0 है कितने 0 है यह आपको बताना है ठीक यह जानने के लिए मुझे इन सब की multiply करने पड़ेगी जो की बहुत बड़ा काम हो जाएगा बहुत मुश्किल काम हो जागा एक्जाम में हम ऐसे questions को multiply के रूप में नहीं कर सकते तो यहाँ पे मुझे ट्रिक चाहिए और उसका नाम है 5 और 2 के जितने पेर होंगे उतने ही 0 होंगे इतनी बात समझ में आ गई है ठीक है तो मुझे पता होना चाहिए मेरा पास कितने 5 हैं और कितने 2 हैं तो यह जानने के लिए पहले इसको open कर लो एक बार ये लिखा 11 x 10 x 9 x 8 7 6 5 4 3 2 1 ठीक है ऐसा मैं इसलिए लिख रहा हूँ पूरा पूरा आपको ये समझाने के लिए कि हमें एक चीज पता होनी चाहिए कि इसके अंदर 5 ज्यादा बार है या 2 ज्यादा बार है ये बात हमें पता होनी चीए क्यों ऐसा बोल रहा हूँ मैं भाई जो जितनी कम बार होता है उतने ही पेर बनते हैं उतना ही आंसर आता है जैसे मैं बात करूँ कि भाई यह 5 की पावर 3 है, इंटू 2 की पावर 5 है, तो कितने पेर बनेंगे? आप कहेंगे सर तीन पेर बनेंगे, क्योंकि 5 तो 3 है, 2 बार जो है, मतलब 2 जो है वो 5 बार है, तो 5 बार से मुझे क्या फरक पड़ रहा है? जो कम बार होगा, उतने ही पेर बनेंगे, यह बाद आपको समझ में आ चुकी होगी, बलुकिली, ठीक है, इसको एक simplified तरीके से मैं आपको समझाता हूँ, मानन लिजे दो दोस्त है, एक है, एक दो है, इनका नाम है, यह एक दोस्त है, यह दूसरा दोस्त है, मानन लिजे इनका cycle बनाने की एक company है, cycle बनाने है cycle का तो सबकोज इसने एक महीने में 15 साइकले बनाई बिना हैंडल वाली पर दूसरे दोस्त ने पूरे महीने में सिर्फ साथ हैंडल बना पाया मैं पोछता हूँ कितनी साइकल्स बनेगे, cycles कितनी बनेगी तो इसका answer आए का total cycle का जो production होगा company से वो होगा 7, ऐसा क्यों होगा, क्योंकि इसने 15 तो बना दी cycles, without handle वाली, बिना handle वाली, लेकिन इसने 7 handles बनाए है, इसका सीधा मतलब ये है कि total cycles के संक्या यहाँ पे 7 होने वाली है, total cycles के संक्या यहाँ पे 7 होने वाली है, क्योंकि वो जो बची हुई 8 बिना handle वाली cycles है, उनका use नहीं है, उसका cycle पूरी पूरी नहीं बोल सकते, बात समझ में आई, ऐसे ही जो 5 है, उसका अस्तित्व नहीं रहेगा, यह यहाँ बात करें, जो extra 2 है, उनका अस्तित्व नहीं रहेगा, बिना 5 के, तो pair तो सिर्फ 2 पांच मिल रहे है, और कहीं से 5 आपको नहीं मिल सकता, अब चैक करेंगे, दो कहा कहा से मिलते हैं, एक तो यहीं से मिल जायगा, क्योंकि 5इंटर 2 होता है, नौ बार 2 यहां से मिल जाएंगे, यहां से तो 3 पी मिल जाएंगे न एक टू यहां से मिलेगा दो बार टू यहां से मिलेगा एक बार टू मतलब टू की संख्या तो बहुत सारी है मेरे पास टू की संख्या मेरे पास बहुत सारी है पर फाईव की संख्या कितनी है दो बार फाईव है बस तो यहाँ पर जीरोs कितने बनेंगे तुरंत आप comment section में लिखना शुरू कर दीए आपने यहाँ पर दो जीरो मनेंगे बस इससे ज़्यादा तो बनी नहीं सकते क्यों क्योंकि मेरे पास 5 की संख्या कम है 5 मेरे पास बहुत कम है अगर मेरे पास 5 भी बहुत सारे होते तो यहां पर 0 बहुत सारे बन गए होते ठीक है लेकिन जैसे मैंने मल्टिप्लाई करके इतना लंबा चुड़ो लिखके आपको बताया कि आपने चेक किया 5 कितने हैं दो कितने यह एक लंबा मैथड है लंबा मैथड इसलिए मैं बोल रहा हूं अगर मैं एक क्वेशन देता हूं आपके सामने देके समझेंगे पहले बेसिक चीजों पर फोकस क संख्या बताओ तो आपको फैक्टोरिल पचास में शूनियों की संख्या बतानी है ठीक है तो इसको अगर हमने ऐसे खोलना शुरू कर दिया 50 इंटू 49 इंटू 48 तो यह तो पॉसिबल नहीं है कि 5 वर 2 निकाल पाई यहां पे तो इसको एक फॉमूला निकल के आएगा मैं वो ट्रिक आपको समझहाना चाहता हूं यहां पर देखिए इसको पहले हटा दें कि शिज़ात देगे उसकी value पता करनी है कि 5 कितने हैं इसके अंदर तो जब भी किसी factorial के अंदर मुझे पता करना होगा जैसे factorial n है कि इसके अंदर कितने 5 हैं तो मैं इसे 5 से ही divide करूँगा और अगर मुझे पता करना है इसके अंदर कितने 2 हैं तो मैं 2 से divide करूगा, मुझे पता करना इसका अबर कितने 3 हैं इतनी बास समझ में आगी, तो मुझे पता करना इसके अंदर कितने 5 हैं, तो मैं 5 से divide करूगा, तो 50 based 5 बरावर कितना आया 10, ठीक है, अब कितना हो इस 10 को ऐसे ही छोड़ेंगे, इस 10 को फिर नीचे लिखेंगे अब ये चीज जिसको समझ में नहीं मैं एक बार ऐसे समझाता हूँ ये चीज तो आपने बच्पन में पढ़ी रखी है ये वाली डिविजन तो पढ़ रखी है पहले 5 से डिवाइट किया फिर 10 आया फिर ये जो 10 आया इसको फिर से 5 से भाग किया यही काम तो हमने किया है ये जो 10 आया था इसको फिर से 5 से भाग किया था तो यहां भी ऐसी करना है जो 10 आयेगा उसको फिर 5 से भाग करेंगे यहां पर 2 आ गया अब तो ये 5 से जाएगा नहीं इन सब को एड कर लोगे जितनी जितनी बार जो तो चीज जा रही है उतनी उतनी बार उसको add कर लोगो यानि कि 10 प्लस 2 बराबर 12 तो इस particular question का जो answer है वो आगया 12 कितने 0 होंगे इसके अंदर वो होंगे 12 ये बात समझ में आगी कि इसके अंदर 0 कितने होंगे और आप कहोगे हैं आपे सर इसके अंदर 0 जो है इसके अंदर 0 जो है वो होंगे 12 वो कैसे निकले कि अगर 2 की संखिया तो बहुत सा आई है अगर मैं चाहूं कि 2 कितने हैं इसके अंदर वो निकालना इसके अंदर 2 कितने हैं अगर मैं चाहूं निकालना तो वो ऐसे निकलते हैं 50 को 2 से डिवाइट करो 5 की जगा पे 5 आएगा तो मैं कम वाला लोगा ये बात आपको समझ में आ चुक्य होगी ठीक है इसी के साथ कुछ questions करते हैं आपके सामने question लिखा हुआ है बहुत अच्छे तरीके से question को solve करेंगे देखिए बहुत easy question के सामने ये है कैसे होगा ये ऐसे question करने के लिए इसको solve कर लो देखें ध्यान से देखेंगे यहां पे लिखा है 2 into 4 into 6 into 8 dash dash 250 है ना दो-दो करके बढ़ता जा रहा है दो-दो करके बढ़ता जा रहा है और 250 तक जा रहा है यहर संख्या में 2 से multiply है क्या मैं इसको ऐसे लिखता हूँ इस 2 को 2 into 1 इस 4 को ऐसे लिखता हूँ 2 into 2 इस 6 को 2 into 3 इस 8 को 2 into 4 यानि यह 1, 2, 3, 4 तो आते रहेंगे कितनी बार 125 बार और हर संख्या में 2 से multiply हो रही है तो हर संख्या में 2 मतलब 125 बार 2 से multiply इसे तो ऐसे लिखोगे ना 2 into 125 यहीं 125 बार 2 से multiply हो रही है तो 2 की power 125 तो पहले यह अलग आ गया क्या गया 2 की power 125 तो अलग आ गया सब कुछ multiply में है power का मतलब multiply ठीक है अब क्या बचा एक इंटू दो इंटू तीन इंटू चार्ट डॉट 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 कितनी बार 125 बार ये बात तो आपको बिल्कुल समझ में आगे हैं कि 125 बार यहाँ पे बचा है 250 का आधा बार अब इतने सारे को क्या मैं ऐसे लिख सकता हूँ 2 की power 125 तो ऐसी रहेगा 125 को हमने factorial के रूप में लिख लिया 125 को factorial के रूप में जब हम लिखेंगे तो अब हमारा काम है कि इसमें पता लगाना कि इस 125 के अंदर यानि factorial 125 के अंदर कितने 5 हैं पांच ही तो चेक करेंगे 25 बार फिर 5 से जाएगा 5 बार और 5 से जाएगा एक बार यानि कि आपका जो answer है वो आगया 31 31 answer इस question का आगया जल्दी से आपके comment करके बताएं कि ये question आपको समझ में आ चुका है अगले question लिख बढ़ते हैं ध्यान से देखेंगे अगला question क्या कहता है अगला question कहता है कि 5 इंटू 10 इंटू 15 इंटू इंटू बीस इंटू डॉट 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 पांसो देखेंगे बहुत important सवाल है अभी ये सारे चीज़ का निचोड यहाँ पर निकलने वाला है एकदम important start लगा लेंगे important question देखें कैसे करेंगे इस 5 को लिख सकता हूं 5 इंटू 1 इस 10 को लिख सकता हूं 5 इंटू 2 इस 15 को लिख सकता हूं 5 इंटू 3 इस 20 को 5 इंटू 4 इस 500 को 5 इंटू 100 मतलब एक बार दो बार तीन बार चार बार ये तो आ रहा है ऐसे dot dot so तक ये तो आ रहा है ऐसे ही अब ये जो पांच है एक बार पांच दूसरी बार पांच तीसरी बार पांच चौती बार पांच कितनी बार पांच आएगा भईया ये आएगा सो बार पांच तो 5 की बार तो यहाँ पे 100 हो गया यहीं 100 बार 5 आ गया अब इससे पिछले question में बहुत सारी बार क्या आ रहा था बहुत सारी बार आ रहा था 2 जो 2 था वो बहुत जगे आ रहा था तो 2 तो मुझे check करने की जरूत नहीं थी मैंने 5 check किया अब इस सवाल में 5 अल्रेडी बहुत सारे है 5 जो हैं बहुत सारे है तो क्या मुझे 5 check करना चाहिए चेक कर लो और आपको 2 भी check करना चाहिए 5 भी check करना चाहिए जो कम होगा उसे ले लेना लेकिन अगर आप सब कुछ समझ गया होंगे तो आपको 2 check करना है कितनी बार है जितनी बार 2 होंगे वही आपका answer होगा कैसे जितनी बार 2 होंगे वही आपका answer होगा वो ऐसे होगा क्योंकि 5 तो अल्रेडी बहुत सारे हैं और ये value जो है आपकी बन गई है 5 की power 100 into factorial 100 इस factorial 100 एप्रइट के अंदर बहुत सारे पाँच आएंगे और बहुत सारे पांच तो पहले ही रखे हुए है। फिर भी दो की वैल्यू चेक करो 2 कितनी होगे। reminds पांच भी check कर लेंगे संतुष्टी के लिए। दो कितनी होगे, दो जो है 50 बार जाएगा, फिर दो जो है 25 बार जाएगा, दो जो है 12 बार जाएगा, और दो जो है 6 बार, दो जो है 3 बार और 2 एक बार, इन सब को add कर लो, 50, 25, 75, 12, 87, 87, 96, 93 और 4, 97, 97 बार 2 आया, 5 की पावर 100 तो ऐसे ही है, इसके अंदर अगर मैं बात करू बात कर आएगा, तो तो दो की पावर क्या आएगा, 97 आएगा, आच्छा इसके अंदर और बहुत सारे 5 होंगे, बहुत सारे 5 होंगे, लेकिन ये 105 ही already हैं इसमें थोड़े से 5 और मिल जाएंगे तो ये 100 से भी ऊपर हो जाएंगे इसका मतलब मुझे तो कम वाला लेना था ना लेकिन 97 क्यों आया क्योंकि मैंने दो की संख्या की है कि मेरे पास दो कितने है इतनी बात आपको समझ में अगले क्वेस्च्ण की तरफ हम लोग बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं सवाल आपके सामने है, देखे ध्यान से, इसमें भी वही काम करना, एक बार फिर से मैं इस सवाल को लिख लूँ, 10 into 20 into 30 into 40, dash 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 1000 बार लिखा हुआ है, ठीक है, अब यह 1000 बार जो लिखा हुआ है, अब हम क्या करेंगे, ध्यान से देखेंगे, इस 10 को हमने लिखा 10 into 1, इस 20 को लिखा 10 into 2, ठीक, इस 30 को लिखा 10 into 3, इस 40 को लिखा 10 into 4, इस 1000 क्या लिखोगे, 10 into 100, मतलब है, यह 1, 2, 3, 4, हर टम में से मिल रहा है, तो 1 into, सबका बीच में multiply है, तो हम multiply लगाएंगे, 3 into 4 into 5, डेस जाइस 100 कर, इतनी बाद समिन देगी, और हर एक में से क्या मिल रहा है, यहां से मुझे एक 10 मिला, यहां से मुझे एक 10 मिला, यहां से मुझे एक 10 मिला, और 10 कितनी बार मिल रहा है, 100 बार मुझे क्या मिल रहा है, 10 मिल रहा है, 100 बार 10 मिल गए, अब क्या करें, आगे बढ़ेंगे पहले, 100 बार तो 10 मिल गया, ठीक है, आगे बढ़ो, multiply के अंदर, इसको मैं कैसे लिखनू, इसको लिखनू, फैक्टोरिल के अंदर 100, अब मुझे बताइए, मुझे बताना था, इसमें 0 कितने हैं, तो देखें, 100 बार 0 तो अल्रेडी आ गया न, भाई 10 में होते हैं, एक 0, अगर इसकी पावर 100 है, इसका मतलब 100 0 तो अपने आप आ गये, 100 बार 0 तो अपने आप आ गये हैं, अब जो है, मुझे फैक्टोरिल 100 के अंदर चेक करना है, कितने 5 हैं, 5 क्यों चेक करें, क्योंकि इसके अंदर 2 तो हैं ही ओल्रेडी, 5 गया 20 बार, फिर 5 ग बार 5 है, 24 बार 5 है, अब 2 तो इसके अंदर बहुत होगे, 97 बार 2 होते हैं, 100 के अंदर, अभी तो चेक किया था, कि 100 के अंदर कितने 2 होते हैं, 97 बार 2 होते हैं, तो हमें तो कम बार ले लेने थे, तो 5 की संख्या जितनी थी, यानिकि 24 है, हमने 24 ले लिए, अब 0 की संख्या बतानी है ना, तो 100 0 तो already है, 100 0 तो already है 24 0 और ले लो और ये आगए आपके 124 0 124 0 आपके आचुके हैं I hope कि आपको ये बात समझ में आचुकी होगी, अगले सवाल के तरह में लोग बढ़ते हैं, अगला सवाल आपके सामने आगया, बहुत ज़्यादा important सवाल है बहुत important सवाल है, देखेंगे सवाल में कर रहते हैं सवाल को क्या है इसमें? इस सवाल को कर रहते हैं, इसमें लिखा है 5 into 10 into 15 into 20 इस तरीके से लिखा है, इसको फिर में break करने की कोशिस करूँगा, पहले मैं इसको बड़ा बड़ा लिखनूगा यहाँ पर, जिससे आपको कोई दिक्कत ना हो यहाँ मैंने लिखा 5 into 1 10 को लिखा 5 into 2 15 को लिखा 5 into 3 20 को लिखा 5 into 4 55 को लिखनूगा 5 into 11 इतनी बात अगर समझ में आती है तो मैं कहुँगा, यहाँ भी एक 5 है 2, 5, 3, 5, 4, 5 हर बार तो 5 है, कितनी बार? 11 बार, तो 5 की पावर 11 बाहर लिख लिया multiply में, multiply यसलिए कि 11 पावर क्यों चड़ी क्योंकि 11 बार 5 तो है यहाँ उसके बाद 1 into 2 into 3 into 4 डेस डेस 11 बार, यह वैसा ही question है जैसा हमने यहाँ किया था यहाँ किया था, कि 5 की संख्या already 100 बार है, आप 2 की संख्या बतानी है, कितनी है तो जल्दी से वीडियो में ने pause यहाँ पे कर रखिये, आपको समय देते है यहाँ पे solve करके इसे दिखाईए कि यहाँ पे कितनी बार आपकी क्या आएंगे आपके यहाँ पे कितनी जो है टू आएंगे, भाई जितने टू आएंगे उतने ही तो आपके यहाँ पे 0 बनेंगे कि 5 तो अल्रेडी बहुत बार है तो कैसे करेंगे मैं बताता हूँ इसको ऐसे लिख लो, 5 की पाउर 11 तो अल्रेडी है इसको लिख लो, factorial 11 के अंदर 2 कितने होते हैं, चेक कैसे करते हैं, कि कोई संख्या कितनी बार आती है उसे उतनी से डिवाइड करते हैं दो पंजे 10, दो दुना 4, टू अन्जे 2 5 प्लस 2 प्लस 1 कितना आगया, 8 इसका मतलब इसके अंदर 2 की पाउर कितनी है, 8 है जब 2 की पाउर 8 है, और 5 कितने है, 5 तो 11 हैं, और इसके अंदर भी और 5 निकलेंगे अभी इसके अंदर भी 5 निकलेंगे अभी कैसे निकलेंगे इसके अंदर 5 फिर से 5 से डिवाइड कर दो अकर 5 निकलें 5 दूना 10, यानि कि 2 आगया, 2 तो कटे का निकी से तो इसके अंदर दो बार पांच है तो पांच की संख्या हो गई तेरा और दो की संख्या हो गई आठ तो number of zeros होंगे आठ क्योंकि मुझे कम वाला लेना होता है इतनी बात समझ में आगे शुरू से एंड तक ये चेक करने की जरूरत ही नहीं थी तो ऑल्रेडी जादा है और अभी बहुत सारे पांच और निकलने वाले थे हैं बहुत सारे मतलब दो तीन जितने भी निकलेंगे हमें इस बात को धियान देना है ठीक है चलिए इतनी सारी बात ते आपको समझ में आए कुछ important important questions करेंगे यहां पर एकदम जवर्दस जवर्दस equations ठीक है देखेंगे ध्यान से सब लोग देखेंगे और बहुत अच्छा लगेगा आपको समझ के एक सवाल करेंगे यहां पर अभी तक हम multiply वाला कर रहे थे इनमें अंतर समझ में आएगा अगला सवाल है इस सवाल को करने के लिए प्लस का निशान है ध्यान रखेंगे दिमाग में multiply नहीं है तो 5 मैं ऐसे common लूँगा कि इस में से एक बचेगा इस 10 में से 2 बचेगा इस 15 में से 3 बचेगा इस 20 में से 4 बचेगा 25 में से 5 बचेगा और 30 में से 6 बचेगा यहां तक बात समझ में आगई इस 5 इंटू 6 और 5 11, 4, 15, 3, 18, 2, 20, 21 और 21 पंजे 105 मतलब इसमें 9, 0 9, 0 मतलब कोई भी शूनियन नहीं होगा 9, 0 कोई भी शूनियन नहीं होगा इतनी बात समझ में कोई भी शूनियन में नहीं होने वाला है ठीक है? कितना प्यारा क्वेशन था? अगला सवाल और देखेंगे हम यह आपे दो-तीन फैक्टोरिल के जवर्दस जवर्दस क्वेशन करेंगे फैक्टोरिल 18 मैंने लिखा और प्लस का फैक्टोरिल 19 मैंने लिख दिया आपको बताना है शूनियों की संख्या आपको क्या बताना है? शूनियों की संख्या कितना है? शूर्णियों की संख्या बतानी है अब एक concept मैं आपको सिखा देता हूँ concept के यह factor 18 और यह factor 19 है दोनों को क्या करना है यहाप पर जोड़ देना है factor 19 है ठीक है इसको थोड़ा लिख जें ठीक से देखे factor 19 से अब मैं एक concept आपको सिखाता हूँ यहाँ पर छोड़ा था एक छोटी सी ट्रिक है सकते हैं ट्रिक नहीं concept है factor 17 लिखा है कहीं पर तो इसको ऐसे ब्रेक करते है 17 इंटू 16 इंटू 15 इंटू डॉट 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 एक तक है ना और मैं कहा रहा हूँ अगर कहीं पर factor 16 लिखा है उसे क्या कहेंगे 18 इंटू 19 इंटू 19 इंटू 19 इंटू 18 होगी के नहीं होगी बिल्कुल होगी मतलब एक नंबर अगर factor n की बात करता हूँ इस इक कम हो जाता है इतनी बात अगर समझ में आ गई तो मैं तुरंत क्या कहूंगा कि भीया factor 18 है इसको ऐसे लिख दो प्लस factor 19 को 19 बाहर लिख दो अंदर factor 18 लिख दो इतनी बात समझ लगी आपके सामने ये दो पद हैं दो टर्म है factor 18 दोनों में सेम है common लेंगे यहां से 1 बचेगा और यहां से 19 बचेगा फिर इन दोनों को यहां पे add कर लो 19 और 1 होते हैं 20 अब आपको बताना है जीरो की संख्या कितनी है तो factor 18 के अंदर कितने 5 है पहले ये चेक करो गया यही तो तरीका है factor 18 के अंदर 5 चेक करने के लिए 5 तिया 15 बस 3 बार आपका क्या आजाएगा यहां पे 3 बार आजाएगा आपका 5 तीन बार पांच आजाएगा आपका ठीक है तीन बार आपका यहां पर क्या आ पाँच आ अब क्या करेंगे तीन बार 5 का मतलब है 5 की पवर 3 अब 20 के अंदर चेक कर लेंगे 20 के अंदर कितने 5 है एक बार 5 है ठीक है अगर मैं देखू कि 3 बार 5 यहाँ है एक बार 5 यहाँ है टोटल 5 की संक्या है मेरे पास 4 तीन बार यहाँ है एक बार यहाँ 4 अब क्या hundred की संक्या 4 होगी बिल्कुल होगी क्योंकि 2 तो बहुत सारे हैं टो फैक्ट्रल 18 के अंदर मैं 2 चेक करने बैठता भी हूं आपके लिए अगर मैं 2 चेक करने बैठता हूँ तो यहाँ पे कितना आएगा मैं आपको प्रता दो समझा दो यहाँ पे 2 से डिवाइट करेंगे तो 9 बार तो यह कट गया 2 से 4 बार यह कट गया 2 से फिर 2 बार कटा फिर से 2 बार एक बटा 9 4 13 2 15 और 1 16 तो 16 बार 2 है तो यहाँ पे जो कम है हमें वो लेना है तो 5 की संख्या यहाँ पे कम है हमने इसलिए वो ले लिए अगले एक और क्वेशन करते हैं इसी के जैसा जगह बनाएंगे यहाँ अगला सवाल करने के लिए देखे ध्यान से इसी के जैसा क्वेशन है इसमें करने के लिए क्या करेंगे सीधा सा कॉंसेप्ट कि सबसे पहले फैक्टोरिल 126 को आप अलग निकाल लो 126 बाहर आएगा अंदर बचेगा 125 माइनस का 125 अब 125 को बाहर लेलो फैक्टोरिल 125 को तो यहां बचा 126 माइनस का यहां बचा 1 ठीक अब बचा 125 इंटू 11 यह मैंने यहां तक सिंप्लिफाई कर लिया कि 125 और 11 इतना बचा क्या यहीं यहां पे सही हा रहा है घलत यह 126 है न यह 126 माइनस है 125 125 बचेगा ठीक है 125 फैक्टोरिल में है और इंटू 125 बाहर है यह बचेगा अब मुझे इस स्टेगे सामने यह क्वेर्चिन है की संक्षिन में जरूर्थ इसका बता है कितनी है इस संंक्या कि जल्दी से इसका एंसर आप लोग देंगे ठीक हिंग तो चलिए यहां तक I hope कि आपको ये concept समझ में आया हमने basically इतनी चीजों से शुरू किया कि 0 की संख्या क्या होगी ये जानने के लिए हमने देखा कि सबसे पहले 0 बनता कैसे है 0 बनता कैसे है ठीक है 0 बनता कैसे हमने इस पर focus किया 5 into 2 से यहाँ पर 0 बनता है ठीक है तो इतनी सारी चीजों के साथ session को close करते है आगे से कल से जो भी वीडियो होगी वो आपकी live होगी सीधा अभी आपका premiere mode है premiere mode मतलब पहले से recorded होता है आप तक मिल जाता है आगे से सारी वीडियो live होगी जो broadband की problem थी वो short out हो चुकी है आपके लिए तो we are doing a great things बाकी चीजों के साथ आपके साथ मेहनत कर रहे है तो I hope you will give the great result आप अच्छा result देनी की कोशिश करेंगे तो thank you, have a good day, take care